नमस्कार, जय श्री राम। इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर आ रही है Madhya Pradesh से, यहाँ पर Kamal Nath को Congress और Congress के परिवार ने उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया है और Congress परिवारवाद की जो पार्टी है वहाँ पर रॉबर्ट वाड्रा और प्रियंका वाड्रा, Rahul Gandhi और सोनिया गांधी ने परिवार, जो सोनिया गांधी का परिवार है, इन्होंने इस बार देश के लोकतंत्र पर हावी होकर उन्होंने एक परिवार की तरफ से निर्णय दिया है कि ये परिवार निर्णय करता है कि Madhya Pradesh का सीएम कौन बनेगा। देश का लोकतंत्र सिर्फ एक मजाक है। वहां पर जो जिस प्रकार से Jyotiraditya Scindia को सीएम बनाने की मांग की जा रही थी, लेकिन Jyotiraditya Scindia को सीएम क्यों नहीं बनाया गया, इसके पीछे Congress की मंशा पर सवाल उठ रहे हैं और Congress ने क्यों नहीं बनाया Jyotiraditya Scindia को सीएम, इसके पीछे साफ कारण है कि Rahul Gandhi के जो Rahul Gandhi का जो चेहरा है उसको सोनिया गांधी और Congress किसी खतरे में नहीं डालने चाहती है। इसी वजह से जो राजस्थान है वहां पर सचिन पायलट को भी सीएम नहीं बनाया जाएगा और जो, जो Madhya Pradesh के जो युवा चेहरे हैं वो Jyotiraditya Scindia को भी मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया इसी वजह से, क्योंकि Rahul Gandhi अगर Jyotiraditya Scindia को सीएम बनाया जाए जाता तो यहाँ पर Rahul Gandhi के लिए खतरे की घंटी साबित होती। Congress में Jyotiraditya Scindia का चेहरा बड़ा होता और Rahul Gandhi और सोनिया गांधी नहीं चाहती कि वो किसी तरह से Rahul Gandhi को खतरा हो, Rahul Gandhi की जो Congress है उसको किसी प्रकार से ये युवा टक्कर दे सकें। इसी वजह से उस बुजुर्ग पर, वो Kamal Nath पर, Kamal Nath के बयान आपको पता होगा किस तरीके से वो आरएसएस के खिलाफ बयान दिया था, किस तरह से हिंदुओं के खिलाफ बयान देकर उन्होंने कहा था कि हम अगर मुस्लिम नब्बे फीसदी तक वोट नहीं करेंगे, वोट देने नहीं जाएंगे घर से निकलकर तो Congress हार जाएगी। और उन्होंने जो बयान दिया था सबसे बड़ा इलेक्शन में, उन्होंने ऐलान किया था कि अगर Congress Party Madhya Pradesh में सरकार बनाती है तो वो आरएसएस पर प्रतिबंध लगा देगी। तो यही कारण है कि सोनिया गांधी इनसे खुश हो गई, Rahul Gandhi इनसे खुश हो गए और उन्हें सीएम पद का ऑफर दे दिया, सीएम बना दिया। और सीएम बनाने में ये जो सबसे बड़ी वजह है कि Rahul Gandhi को Jyotiraditya Scindia और राजस्थान के जो सचिन पायलट है, जो यंग चेहरे हैं, इनको तरजीह नहीं दी गई, इनको सीएम नहीं बनाया गया। और जो Rahul Gandhi कहते हैं कि उनकी पार्टी युवाओं की आवाज़ है, उनकी पार्टी युवाओं को लेकर आगे चलती है, लेकिन इसमें साफ दिखाई दे रहा है कि युवाओं की आवाज़ को Rahul Gandhi और सोनिया गांधी उनके परिवार ने दबाने का कोशिश की है, दबाने की पूरी कोशिश की और Rahul Gandhi के लिए खतरा नहीं चाहते हैं कि वो Rahul Gandhi किसी एक ऐसे युवा चेहरे को आगे करके Rahul Gandhi के राजनीतिक करियर को ख़त्म कर दें, जिससे कि Jyotiraditya Scindia और सचिन पायलट को पीएम बनाने को लेकर अगर Congress में आवाज़ उठती, अगर Congress में उनका कद बड़ा होता तो कहीं ना कहीं Rahul Gandhi को पूरी टक्कर मिलती। इसी वजह से उन्होंने इनके कर, इनके राजनीतिक करियर्स के साथ खिलवाड़ किया है और उन्हें सीएम पद नहीं बनाया है। और Congress की ये जो पारिवारिक राजनीति है वो आज साफ तरह से दिखाई दी, किस तरीके से एक परिवार कमरे में बैठकर सोनिया गांधी, Rahul Gandhi, रॉबर्ट वाड्रा, प्रियंका गांधी, ये सारे मिलकर एक राज्य की जो Madhya Pradesh की जनता ने जो बहुमत दिया, जो Congress Party को चुना और उनको चुनकर अगर उनकी आवाज़ नहीं सुना, सुनी गई और एक परिवार है जो गाँधी परिवार, जो भी नकली परिवार है, गांधी का नाम जो चुरा कर बनाया बनाया गया है, गांधी ये इनका जो सरनेम है गांधी, वो भी चुरा कर नकली गांधी बनकर गांधी के जो सबसे बड़े हकदार बने हुए हैं और गांधी के अपने नाम के आगे गांधी लगाकर ये लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। और जो लोगों का जो Madhya Pradesh में लोगों ने वोट दिया था उसका ध्यान नहीं रखा गया और अपने एक परिवार की जो उनकी राजनीति है उसके तहत उनका परिवार निर्णय लेता है कि कौन देश में पीएम बनेगा, कौन देश का सीएम, कौन किस राज्य का सीएम बनेगा। ये लोगों को सिर्फ झांसा दिया गया कि वो लोकतांत्रिक पार्टी है, लेकिन देखा जाए तो Congress Party में सिर्फ एक परिवार की राजनीति है, एक परिवार के आगे पूरी Congress खत्म है और ये परिवार जो चाहे वो कर सकती है। ये परिवार इस देश पर सबसे बड़ा है और ये अब तक लोकतंत्र के लिए सबसे घटिया बात है, लोकतंत्र के लिए मजाक है। और इस देश में अब तक लोग एक परिवार को सहन कर रहे हैं, एक परिवार के लिए वोट कर रहे हैं। हमारे पूर्वजों ने अंग्रेजों को जिस तरीके से निकाला और उन्होंने जो लड़ाई लड़ी, अंग्रेजों की सत्ता होने के बावजूद भारत में उनके सैनिकों के दमन के बावजूद भारत ने अंग्रेज़ों को खदेड़ा था, लेकिन आज जो सत्ता 21वीं सदी में जिस प्रकार से भारत के लोग एक परिवार की परिवार के इशारों पर नाच रहे हैं, इतने सालों से उस परिवार के आगे झुके पड़े हुए हैं, उस परिवार की सुनते हैं, उस परिवार की गुलामी कर रहे हैं, उस परिवार को कुछ लोग चंद पैसों के लिए, कुछ लोग सत्ता के लालच के लिए उस परिवार की गुणगान गाते हैं, उस परिवार के आगे कुछ नहीं सुन सकते हैं, उस परिवार की स्तुति करते हैं, उस परिवार के खिलाफ बोलने वाले के लिए कुछ भी कर सकते हैं। और ये लोग इसलिए इन्होंने Jyotiraditya Scindia को सीएम नहीं बनाया, तो ये साफ सी वजह है कि Congress Party कभी नहीं चाहती, सोनिया गांधी कभी नहीं चाहती, राहुल गांधी कभी नहीं चाहते कि उनको कोई खतरा हो कि वो Jyotiraditya Scindia को सीएम बनाकर अपने करियर को बर्बाद करे और उनको कोई टक्कर देने वाला Congress में पैदा हो। ये Congress नहीं चाहती, इसीलिए Jyotiraditya Scindia और राजस्थान में सचिन पायलट को सीएम नहीं बनाया गया। ये साफ वजह है। और इनकी जो छवि है वो Congress में आपको पता होगा, ये जो सिखों का नरसंहार हुआ था उस समय भी Kamal Nath की जो भूमिका है वो संदिग्ध है। और ये लोग, इनकी मानसिकता कैसी है ये आपको पूरा पता होगा। और किस तरीके से इन्होंने Jyotiraditya Scindia और सचिन पायलट का अब जो पॉलिटिकल करियर है, जो उनका देश की राजनीति में जो छवि होनी चाहिए थी वो नहीं बनाई जा रही है और उन्हें नीचे कर दिया गया है। और अब उनका जो राजनीतिक भविष्य है उस पर कहीं ना कहीं प्रश्न है और अब कहाँ तक वो अब बन पाएंगे। अगर उन्हें इस समय जब उन्हें सत्ता मिली है, दे Rahul Gandhi और Congress को चाहिए था कि वो Jyotiraditya Scindia और सचिन पायलट को सीएम बनाकर उनके युवा नेतृत्व युवा नेतृत्व को देखकर राज्य की प्रगति और विकास का कार्य करते, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। और इसके पीछे साफ वजह है कि Congress Party में किस तरीके से षड्यंत्र रचा जाता है, किस तरीके से राहुल गांधी और गांधी परिवार के खिलाफ कोई बड़ा चेहरा न बन जाए, कोई उन्हें टक्कर देने वाला न बन जाए, इसलिए बड़े-बड़े नेताओं के, बड़े-बड़े होनहार युवा नेताओं के करियर को बर्बाद कर दिया जाता है और उनका जो भविष्य है उनको बर्बाद कर दिया जाता है।
और जिससे अगर वो युवा चेहरे अगर देश को मिलते, राज्य को मिलते, तो देश की प्रगति में कहीं ना कहीं अहम रोल करते। लेकिन इन लोगों ने एक जो जिस समय देश की राजनीति से लोग रिटायर होते हैं, वैसे समय में इन बुजुर्गों को थोप कर उस राज्य की गाँधी परिवार के पास उन्होंने ये कदम उठाया है। सचिन पायलट और Jyotiraditya Scindia को सीएम नहीं बनाया है, तो इसके पीछे साफ वजह है कि ये लोग नहीं चाहते कि उनके लिए कोई खतरा बने। और जिस तरीके से Congress Party और राहुल गांधी ने घोषणा की थी वो किसानों के लिए कर्ज माफ़ी करेंगे, तो ये इनका जो 10 दिन में किसानों का कर्जा माफ़ी करेंगे, तो लोग सवाल उठा रहे हैं क्या राहुल गांधी किसानों का कर्जा माफ़ी करेंगे, क्या किसानों का कर्जा माफ़ करने की कोई वो फैसला लेंगे 10 दिनों बाद। और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब उनकी सरकार बन गई थी तो उन्होंने कहा था कि कर्ज माफ़ी कोई स्थायी समाधान नहीं था, लेकिन यही राहुल गांधी चुनाव में चीख चीख कर कह रहे थे कि हम किसानों का कर्जा माफ़ करेंगे, Modi सरकार के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। तो देखने वाली बात होगी कि ये कर्जा माफ़ करते हैं नहीं, और कह रहे थे कि अगर कोई ये काम नहीं करेगा तो हम सीएम बदल देंगे। देखते हैं राहुल गांधी कैसे सीएम को 10 दिन बाद बदल देते हैं, कैसे वो एक्शन लेते हैं। लेकिन इनका जो पुराना जो जो इनका पुराना इतिहास है, ये लोग सिर्फ चुनाव जीतने के लिए काम करते हैं और देश में कुछ काम नहीं करते हैं। ये उनका मनमोहन सरकार के दौरान सोनिया गांधी और राहुल गांधी का जो रिमोट कंट्रोल द्वारा मनमोहन को चला रहे थे और खुद को बड़े पीएम बनकर उनका उनको इशारे में नचा रहे थे, वो साफ दिखा। और Congress Party आने वाले दिनों में देखा जाएगा कि Kamal Nath क्या करते हैं और सिंधिया, Jyotiraditya Scindia Congress को किस तरीके से अब 2019 के इलेक्शन में उनको झटका देते हैं Congress को, राहुल गांधी को, और वहीं सचिन पायलट Congress को किस तरीके से 2019 में झटका देंगे। क्योंकि साफ सी वजह है कि अगर राहुल गांधी इन्हें पी सीएम नहीं बनाते तो ये 2019 में इन्हें इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो इस वक्त की जो बड़ी खबर है कि राहुल गांधी ने Kamal Nath को सीएम बना दिया है। और हम आप हमारे चैनल को इसी तरह से देखते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय श्री राम, जय हिंद।